दोस्तो स्वागत है वाराल ओमलेट के एक और नए वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में पठान मुवी के तेरवे दिन के बॉक्स अब इस कलेक्शन के बारे में बताएंगे और साथ में बताएंगे आमीर खान की फिल्म 3 Idiots का तेरवे दिन के box office collection के बारे में तो दोस्तो पहले आमीर खान की 3 Idiots फिल्म से शुरू करते हैं 25 डिसमबर 2009 में 3 Idiots रिलीज हुआ था इस फिल्म को रिडेक्ट किया था राजकुमार हिरानी ने और इस फिल्म का बजेट था लगभग 55 करोर रुपए और इस फिल्म का इंडियन नेट बॉक्स अब इस collection के बारे में बात करें तो पहले दिन 3 Idiots फिल्म ने 12 करोर 5 लाग की opening ली थी फिर आता है Day 2 Day 2 में 3 Idiots ने 11 करोर 5 लाग की collection किया था फिर Day 3 में 13 करोर 5 लाग की फिर Day 4 में 11 करोर की पांचवे दिन में 9 करोर 5 लाग की छटवे दिन में 9 करोर की सादवे दिन में 10 करोर की आडवे दिन में 11 करोर की collection किया था फिर नौवे दिन में 10 करोर 5 लाग की दसवे दिन में 12 करोर 5 लाग की 11 दिन में 6 करोड की 12 दिन में 5 करोड 75 लाग की और 13 दिन में 5 करोड 25 लाग की तो टोटल 13 दिन का इंडियन नेट बॉक्स वबिस कलेक्शन था 132 करोड 5 लाग की अब बात करें Overseas की तो 3 इडियर्स फिलिम ने Lifetime कलेक्शन किया था 26 मिलियन का इंडियन रूपी में अगर कनवर्ट करें तो 3 लाग 14,000 का Lifetime Worldwide कलेक्शन की बात करें तो 3 इडियर्स फिलिम ने टोटल 392 करोड की कलेक्शन की थी अब बात करेंगे पठान मोवी के 13 दिन के बॉक्स वबिस कलेक्शन के बारे में पठान मोवी का बजेट था 250 करोड रुपए और पठान मोवी ने अपने ओपेनिंग डे में इंडियन नेट बॉक्स वबिस कलेक्शन किया था 57 करोड रुपए और फिलिम ने अपने दसवे दिनों के अंदर ही 388 करोड का इंडिया नेट बॉक्स अब इस कलेक्शन कर लिया था फिर 11 दिन में पठान मुवी का कलेक्शन था 23 करोड 25 लाग का 12 दिन ने इंडिया नेट कलेक्शन किया था 30 करोड का और अपने 12 दिनों में ही पठान मुवी ने इंडिया के अंदर 431 करोर 25 लाग का कलेक्शन कर लिया था और डे 13 की बात करें तो पठान मुवी ने 13 दिन में लगभग 10 करोर का कलेक्शन कर लिया था तो टोटल तेरवे दिन का इंडियन नेट बॉक्स अविस कलेक्शन है 441 करोर 25 लाग का अब बात करें Overseas की तो Overseas में पठान मुवी ने अभी तक 317 करोर का कलेक्शन कर लिया है और Worldwide Gross Collection की बात करें तो अभी तक 832 करोर का कलेक्शन कर लिया है पठान ने तो हिंदी सिनेमा में आज तक ऐसा कभी देखा नहीं गया है जो पठान मुवी ने कर दिखाया है तो दोस्तो आपको क्या लगता है पठान मुवी और कितना दूर ठक जाएगी आपको जो भी लगता है कॉमेंट करके बता सकते हो और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को फड़ा फड़ सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियो देखने के लिए मैं मिलूंगा नेक्स वीडियो पे जैहिन दोस्तों